Subscribe कीजिए technical guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों नोकिया ने लॉन्च कर दिया है अपने Nokia three three one zero का फोर जी वाला वेरिएंट, और यहां पे आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, मैं आपसे बात करूंगा इसी नए फोन के बारे में। हम चेक करते हैं कि भैया उस फोन में क्या अलग है इस सिंपल नोकिया तैंतीस दस से। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं technical guruji. चलिए शुरू करते हैं। यार पता नहीं नोकिया को क्या स्पेशल प्यार निकल के आता है चीनी लोगों से। मतलब नोकिया का सिक्स भी पहले वहीं पे आया, अभी जो नए मॉडल्स हैं वो भी वहीं पे आए हैं, और आज दिन में अचानक से चोरी चोरी चुपके चुपके दोस्तों आ गया Website पे लिस्ट होने के बाद में सामने नोकिया का थ्री थ्री वन जीरो का फोर जी वेरिएंट। और यहाँ पे ये जो फोन है वो काफी हद तक ऐसा ही है बाहर से दिखने में, लेकिन दोस्तों यहाँ पे कुछ चेंजेस किए गए हैं, तो आइए उनके बारे में करते हैं बात। मतलब पहले आया नोकिया तैंतीस दस का ये टू जी वाला वेरियंट, उसके बाद में निकाल दिया थ्री जी वाला वेरियंट, और अभी दोस्तों निकल के आता है एकदम लेटेस्ट फोर जी वेरियंट जहां पे Support है फोर जी VoLTE का। यहां पे दोस्तों जो फोन है इसमें आपको मिलता है YunOS. मतलब ये दोस्तों सिंपल आपका जावा बेस्ड फोन है, लेकिन वो जो YunOS है वो है लिनक्स बेस्ड ओएस जो कि आता है अलीबाबा कंपनी की तरफ से। इसके अलावा उसमें है दोस्तों दो सौ छप्पन एम बी की रैम, पाँच सौ बारह एम बी की Storage, जिसको आप कर सकते हैं expand sixty four G B तक। मतलब कभी सोचा है ऐसा कोई फोन जिसमें जो Storage है वो रैम के डबल है? मतलब कोई पूछता है Storage कितनी है, बोलो डबल डबल डबल, एक का डबल एक का डबल। तो यहाँ पे दोस्तों उसे मिल जाएगी पाँच सौ बारह एम बी की Storage, दो सौ छप्पन एम बी की रैम, और जो स्क्रीन है वो है टू पॉइंट फोर इंचेस का, two forty into three twenty pixels का। बेसिक बस बिल्कुल ऐसे दोस्तों सेम टू सेम फोन है। Support उसके अंदर आपको मिल जाएगा साथ में वाईफाई का, तो वो एक एक्स्ट्रा बात है। बाकी एफ एम रेडियो है, म्यूजिक प्लेयर है, फोर जी है, VoLTE है, सिंगल सिम है, बारह सौ एम ए एच की बैटरी है, और ये है कुछ दिखने में ऐसा ही। हालांकि उसमें कलर्स दो अलग अलग हैं, एक तो है थोड़ा सा लाइट ब्लू, दूसरा दोस्तों थोड़ा सा ब्लैक। और ये फोन आपको मिलेगा पहले तो चाइना में दुकानों पे नॉर्मल, और उसके बाद में शायद इसी फोन को नोकिया लेके आ सकता है MWC में सामने पूरी दुनिया भर के लिए। अभी देखते हैं कि वो वाला फोन इंडिया में कब आता है और क्या हम उसमें इंडिया में जियो के सिम को यूज कर पाएंगे प्रॉपर बेनिफिट्स के साथ में, और क्या पता भैया जियो बंडल भी बना के निकाल दे मार्केट में कि ये लो हजार रुपए का, पंद्रह सौ का, दो हजार का, जितना भी होगा। देखते हैं कि नोकिया तैंतीस दस के फोर जी वेरिएंट की प्राइस क्या होगी। मुझे तो भैया ये वाला फोन काफी पसंद है, बड़ा क्यूट सा लगता है, तो ऐसे में मैं शायद वाला फोन भी परचेज कर लूंगा बहुत ही जल्दी। लेके आता हूं आपके लिए वीडियो दोस्तों। फिलहाल आपको बता दिया कि फोर जी VoLTE जो वेरिएंट है नोकिया तैंतीस दस का, उसमें क्या डिफरेंस है इसके कंपैरिजन में। डेफिनेटली ओएस अलग है, डेफिनेटली जो Storage वगैरह है वो अलग है। बाकी उसके अंदर भी आपको पीछे की तरफ मिलता है दो मेगापिक्सल का कैमरा। सेल्फी खींचनी है तो भी ऐसे घुमा के ले लेंगे, इतना तो फोन है, क्या फर्क पड़ता है। तो यहां पर दोस्तों यही थे सारे अपडेट्स Nokia three three one zero के फोर जी वेरिएंट के बारे में। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कोई सलाह सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो भैया लाइक भी कर दो, शेयर भी कर दो, और मुझे बताओ जरूर कि क्या आपको नोकिया तैंतीस दस फोर जी का इंतजार है। यार मुझे नोकिया पसंद है, अगर आपको है तो मुझे बताना जरूर नीचे कमेंट्स में। दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।